साठ के दशक से Congress ने अपनी एपीसमेंट की पॉलिटिक्स को चुनाव जीतने का हथियार बनाया। Chidambaram ये नहीं कहते हैं कि CAA में क्या बुराई है, हम CAA हटा देंगे। क्यों हटाना है? क्योंकि उनको अपनी माइनॉरिटी की पॉलिटिक्स करनी है। हम किसी के साथ अन्याय नहीं करेंगे, CAA से किसी का नागरिकता जाना नहीं है, ये भ्रांति फैला रहे हैं। मैं Chidambaram साहब को इतना ही कहना चाहता हूं कि आपका ये इरादा कभी पूरा नहीं होने वाला है। साठ के दशक से Congress ने अपनी एपीसमेंट की पॉलिटिक्स को चुनाव जीतने का हथियार बनाया। इसके खिलाफ हम सालों से संघर्ष कर रहे थे। 2014 से नरेंद्र मोदी जी ने डेवलपमेंट का एजेंडा जनमानस के बीच में सेट भी किया और उसके आधार पर चुनावों की देश में शुरुआत हुई। Congress को बहुत तकलीफ पड़ रही है डेवलपमेंट के एजेंडे पर, विकास के एजेंडे पर चुनाव लड़ने में लगातार वो पराजित हो रही है। फिर से एक बार एपीसमेंट की पॉलिसी के आधार पर वो आगे बढ़ना चाहती हैं। Chidambaram ये नहीं कहते हैं कि CAA में क्या बुराई है, हम CAA हटा देंगे। क्यों हटाना है? क्योंकि उनको अपनी माइनॉरिटी की पॉलिटिक्स करनी है, माइनॉरिटी वोट बैंक को मजबूत करनी है। भारतीय जनता पार्टी अपने सिद्धांतों पर अटल है। हम किसी के साथ अन्याय नहीं करेंगे, सबके साथ न्याय करेंगे, परंतु तुष्टीकरण भी किसी का नहीं करेंगे। इस नीति पर हम आगे बढ़ रहे हैं और CAA से इस देश में बहुत बड़ी तादाद में पड़ोसी देशों से आए हुए रिलीजियस माइनॉरिटी, हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, इस सभी को नागरिकता मिलती है, सुरक्षा मिलती है। मैं नहीं समझता इससे Congress को क्या आपत्ति है। CAA से किसी का नागरिकता जाना नहीं है, ये भ्रांति फैला रहे हैं और एपीसमेंट की पॉलिटिक्स कर कर चुनाव जीतना चाहते हैं। मैं Chidambaram साहब को इतना ही कहना चाहता हूं कि आपका ये इरादा कभी पूरा नहीं होने वाला है। देश की जनता अब Congress पार्टी को भली भांति जान चुकी है। जहां तक तीन कानून का सवाल है, Chidambaram स्वयं कमेटी में थे, उन्होंने कई बार ये तीन कानूनों के बारे में कमेटी में चर्चा करते वक्त काफी अच्छे सुझाव भी दिए, सराहना भी की। तीन कानून से देश की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम दुनिया में सबसे आधुनिक बनेगी और तीन साल में ज्यादा से ज्यादा हर एक व्यक्ति को न्याय मिलेगा। Congress नहीं चाहती कि इनके सामने जो करप्शन के मुद्दे हैं, करप्शन के केस हैं, वो कभी भी अंजाम तक पहुंचे, उनको न्याय लंबित हो, उसमें इंटरेस्ट है। मगर भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसी स्पष्ट है, नरेंद्र मोदी जी की पॉलिसी स्पष्ट है, हर नागरिक का कम से कम समय में न्याय पाने का संवैधानिक अधिकार है, वो देने के लिए हम कटिबद्ध है। Congress ना सत्ता पर आनी है, ना इनको ये फैसले करने हैं। मैं देश की जनता को आश्वस्त करना चाहता हूं, CAA भी रहने वाला है, तीन कानूनों का इंप्लीमेंटेशन भी होने वाला है और हर नागरिक को तीन साल के अंदर न्याय मिलने की व्यवस्था सुनिश्चित होगी और हर शरणार्थी को नागरिकता भी मिलेगी, इसमें कोई संदेह रखने की जरूरत नहीं है। और मैं तो Congress के नेताओं को सलाह भी देना चाहूंगा कि बहुत बार हार चुके आप चुनाव, appeasement की पॉलिसी से बाहर आइए और विकास के एजेंडे पर परफॉर्म करने का प्रयास करिए।